नमस्कार, आपके अपने MagicKitchenMasala Pushpa में स्वागत है। आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो लाइक का बटन दबाएं, सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। ना आटा, ना मैदा, ना सूजी, आज घर की चीज़ों से बनाएंगे नानखताई। इतनी हेल्दी रेसिपी तो देखते ही तुरंत बनाना पसंद करेंगे बच्चों के लिए। झट से बनाएं और फट से खाएं। सिर्फ 20 मिनट में बनकर तैयार होने वाला ये रेसिपी नानखताई, जिसे आप देखते ही तुरंत बनाना पसंद करेंगे। और महीनों स्टोर करके रखें, कोई ख़राब नहीं होगा। बच्चों को जब भी मन पसंद हो तभी बनाएं और खिलाएं गर्मा गर्म घर में चीज़ों से। तो आटा और मैदा नहीं खिलाना चाहते हैं तो इस तरीके से बनाएं चावलों के आटे से नानखताई। बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार होने वाली है नानखताई। यहाँ एक बड़ा बर्तन लेंगे, बस जो भी बॉल हो लें। आधा कप मेजरिंग कप से देसी घी है। अगर वज़न में देखेंगे तो 125 ग्राम घी है। इसे जमे फॉर्म में लेंगे। एक कप पिसी हुई चीनी लेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे क्रीमी टेक्सचर में आ जाता है ना, बहुत ही अच्छे से फेंटना है इन्हें। अगर आपके पास विस्कर हो या हैंड ब्लेंडर हो, आप उससे भी फेंट सकते हैं। मैंने चम्मच से ही फेंटे हैं। करीबन पाँच से छः मिनट लग गए इसे फेंटते फेंटते, तब ये जाके क्रीमी टेक्सचर में आए। तो आप भी इसी तरीके से समय निकाल कर बनाएं बच्चों के लिए हेल्दी और टेस्टी रेसिपी। ना आटा, ना मैदा, ना सूजी, चावलों के आटे की बनाएंगे हम नानखताई। बहुत ही आसान तरीके से घर की चीज़ों में बनकर तैयार होने वाली। ये देखिए कितना बढ़िया क्रीमी टेक्सचर आ गया है ना। तो बस इसमें डालेंगे एक कप चावलों का आटा। गेहूं का आटा नहीं है, ना ही मैदा है, ना ही सूजी है, चावलों का आटा है। आधा कप बेसन, बेसन ज़रूर डालें, इससे बाइंडिंग अच्छी आएगी। एक चम्मच Baking Powder, अगर baking soda हो तो वो भी डाल सकते हैं आप। आधा छोटा चम्मच, one four teaspoon baking soda. इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे आटे में, जो अच्छे से मिक्स हो जाए। और चारों तरफ से घी लगा हुआ है, इनको सबको समेटते हुए 2 पिंच के करीब नमक डालेंगे मीठे को बैलेंस करने के लिए, तो ज़रूर डालें मीठे को बैलेंस करने के लिए 2 पिंच नमक। इन सबको अच्छे से मिक्स करना है, डो फॉर्म में लाना है। अब यहाँ मैं चम्मच से ही कर रही हूँ और अब इन्हें अच्छे से फेंटते हुए, फेंटेंगे नहीं, मिक्स करेंगे। अब हाथों से डो बनाएंगे तो थोड़ा सा दूध लगेगा मुझे, अगर आप चाहें तो घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पूरा टोटल घी में भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ 1/4 कप दूध लिया है, इतना ही दूध पर पर्याप्त है। घर के चम्मच से देखेंगे तो 6 चम्मच के करीब दूध है। इन सबको डो फॉर्म में ले आएंगे, ज़्यादा दूध नहीं इस्तेमाल करेंगे, डो जब तक बन जाए बस इस टेक्सचर में डो होना चाहिए, ना ज़्यादा टाइट ना ज़्यादा ढीला। और इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। तब तक हम इसका इसका ओवन तैयार कर लेते हैं। तो चलिए घर की कढ़ाई में बनाते हैं आज, माइक्रोवेव की ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ डालेंगे एक कटोरी नमक। ये मैंने कई बार इस्तेमाल किया है बेकिंग में, तो ये इस कलर का हो गया है। आप चाहें तो रेगुलर salt भी ले सकते हैं। ऐसे ढक्कन लगा के गैस पे मीडियम फ्लेम पे चढ़ा दें। अब यहाँ थोड़ा सा मसलेंगे डो को। 10 मिनट हो गए हैं रेस्ट करते हुए। 10 मिनट बाद इसे, चावलों का आटा है तो इसे 10 मिनट के लिए ज़रूर रेस्ट करने के लिए रखें और अच्छे से थोड़ा सा मसल लें, 2 से 3 बार, ज़्यादा नहीं मसलना है, 2 से 3 बार अच्छे से मसलना है जो इस डो फॉर्म में आ जाए। और ये देखिए कितना बढ़िया डो बनकर तैयार हुआ है हमारा। अब एक एक नींबू के आकार का लोई लेंगे, नींबू से भी छोटा एक सार बनाएंगे और इसका गोला बना लेंगे चिकना चिकना, ऐसे दबा देंगे उंगलियों की मदद से। देखिए आप चाहें तो इस तरीके से भी बना सकती हैं और मैं दूसरा तरीका और बताऊंगी मैं आपको बनाना। इस तरीके से प्लेट में रख लेंगे, आप प्लेन भी बना सकती हैं। अब एक चम्मच या घर के टेबल स्पून ले लें और उसमें ये डो को डालें, एक बराबर डालते हुए उनको दबा दें और निकाल के इसका डो बना लें। तो एक तरीके का बनेगा, आप चम्मच से भी नाप के ले सकते हैं। तो एक तरीके का बनेगा, मतलब एक सार बनेगा, एक साइज़ का बनेगा, ना छोटा ना बड़ा। इस तरीके से दबा दें उंगलियों की मदद से और इसे चारों तरफ से किनारियों को मोड़ते हुए चम्मच की मदद से इसका डिज़ाइन बना दें। आप इस तरीके से भी nankhatai बना सकते हैं। तो कितना सिंपल है चावलों के आटे की nankhatai. अगर आप बच्चों को मैदा या सूजी नहीं खिलाना पसंद करती हूँ तो चावलों के आटे की बनाएं। इसी तरीके से सारे मैंने बना लिए हैं।
सारे बनाकर रख लेंगे थोड़ी थोड़ी दूरी पे, जिस भी प्लेट में या जिस भी बर्तन में आप करना चाहें। मैं एक ही बर्तन को कई बार से यूज़ कर रही हूँ nankhatai बनाने के लिए। तो एक ही प्लेट को गंदा करेंगे, ज़्यादा प्लेटें नहीं करेंगे। और इसी तरीके से नीचे गर्म हो गया है नमक, तो उसमें डाल देंगे स्टैंड। आपके पास कटोरी हो तो वो भी डाल दें। और प्लेट को किसी चीज़ से पकड़ कर रखें और इसे ढक के पंद्रह से बीस मिनट के लिए बेक होने दें। पंद्रह मिनट बाद इसे चेक करें। अगर कलर आ गया हो तो बेक करने की ज़रूरत नहीं है। और मेरा कलर नहीं आया था तो मैंने दस मिनट के लिए और टोटल पच्चीस मिनट के लिए बेक किया है लो फ्लेम पे। और ये जो ऊपर का कलर दिख रहा है आपको, ये मैंने गरम प्लेट में ही पलट कर रख दिया था, इसलिए इस कलर का आ गया है। ना मैंने तवा गरम करके ऊपर से सिकाई करी और ना कुछ, बस गरम प्लेट में ही इसको दो मिनट के लिए पलट के रख दें तो आराम से बेक हो जाएंगे, ये इस कलर के आ जाएंगे। देखिए कितना खस्ता और करारी बनकर तैयार हुई है nankhatai चावलों के आटे की। ये देखिए कितनी बढ़िया खस्ता करारी बनकर तैयार हुई है चावलों के आटे की nankhatai. तो आप कब बना रहे हैं हमें ज़रूर कमेंट करें, वीडियो को सपोर्ट करें, हमारे चैनल को सपोर्ट करें। प्लेटिंग कर लेते हैं, एक एक बिस्किट लगाते जाएं, जिसको भी देना हो चाय बिस्किट के साथ, सुबह का नाश्ता हो या शाम का, इस तरीके से बनाएं घर की चीज़ों से, हेल्दी और टेस्टी दोनों तरीके से बेहतर है। अगर आटा चाव आटा मैदा नहीं खिलाना चाहते तो चावलों के आटे की nankhatai बनाकर खिलाएं। और बेकिंग करना भी कितना आसान है। ये देखिए कितना बढ़िया बेक हुए हैं ना। कोई कह सकता है कि चावलों के आटे की इतनी टेस्टी nankhatai बन सकती है। तो आप कब खा रहे हैं हमें ज़रूर कमेंट करें। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करने में बिल्कुल कंजूसी ना करें। बेल आइकन दबाएं जिससे मेरी वीडियो की फ्री नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। एयर टाइट डब्बे में इसे भरकर एक महीने तक स्टोर कर सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं आप इस तरीके से हेल्दी घर में चीज़ें बनाकर। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो अगले वीडियो में मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।